नमस्कार मित्रों, कन्या राशि वालों के लिए सबसे बड़ा खजाना है इस नाम की औरत। जी हाँ मित्रों, अगर इनका साथ आपके साथ है तो आपका भाग्य सोने में बदल जाएगा। जी हाँ मित्रों, आज की वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाली है। आप सभी से विनम्र अनुरोध करते हैं कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। साथ ही मित्रों, जो भी भक्त सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखेगा, माता रानी उनकी हर मनोकामना पूर्ण करेगी। और मित्रों, हम आपको एक बार फिर से कह रहे हैं कि जिसने भी यह वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देख लिया, उसके जीवन में चार चांद लग जाएंगे मित्रों। तो चलिए बढ़ते हैं आपके महत्वपूर्ण विषय की ओर। तो मित्रों, एक अच्छी महिला के कुछ ऐसे गुणों के बारे में हम आपको बताने वाले हैं जिसे सुनने के बाद मित्रों आप हैरान रह जाएंगे। और यकीन मानिए कि हो सकता है कि यह गुण आपकी पत्नी में या आपकी होने वाली पत्नी में या फिर आपके आसपास रह रही किसी भी महिला में है, तो वह एक योग्य स्त्री है मित्रों। और अगर इनका साथ आपके साथ है तो आपका भाग्य चमक जाएगा और आपको अपने जीवन में कभी भी इन स्त्रियों का साथ नहीं छोड़ना है। तो मित्रों, एक महिला जो ईश्वर पर श्रद्धा रखती है वह कुछ भी कर सकती है, उसमें उसकी इच्छा को मानती है और आप उस पर खुले दिल से भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि वह कुछ भी बुरा करने से हिचकिचाएगी और जैसे आपको धोखा देना, क्योंकि वह ईश्वर का सम्मान करती है। तो यकीन मानिए मित्रों कि यह महिला आपके लिए खजाना ही है और खजाने से बढ़कर बहुत कुछ है मित्रों। एक अच्छी पत्नी आपके रिश्ते में विश्वास योग्य होती है, जिस पर आप सभी क्षेत्रों में भरोसा कर सकते हैं मित्रों, और वह आपके साथ हर समय ईमानदार रहती है। वह आपके रहस्यों को किसी और को नहीं बताती है मित्रों। आपसे अपने दिल की बात कहने में बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाती है और अपने पति का हर वक्त सम्मान करती है। वह कभी भी अपने जीवन में ऐसा कोई काम नहीं करती है जिससे कि अपने पति का दिल दुखे। जी हाँ मित्रों, जब भी आप किसी चीज़ में विफल होते हैं और अपने फैसलों को पूरा नहीं करते हैं तो वह आपको सार्वजनिक रूप से अपमानित नहीं करती है। एक अच्छी पत्नी, एक अच्छी स्त्री आपके मूल्यों और सिद्धांतों का सम्मान करती है मित्रों, भले ही वह उनसे सहमत ना हो। तो यकीन मानिए मित्रों, अगर ऐसे गुण वाली स्त्री आपके जीवन में है तो यह बहुत बड़ा भगवान की तरफ से आपके लिए खजाना है। और मित्रों, एक अच्छी पत्नी न केवल आपके लिए अच्छी होनी चाहिए बल्कि उसे आपके परिवार और दोस्तों के साथ भी दयालु होना चाहिए। वह यह समझती हो कि वे भी आपकी ही दुनिया का हिस्सा है मित्रों।
अक्सर आपने किसी घर में देखा होगा कि उस घर में बहू और सास के बीच अक्सर लड़ाई होती है, जो कि एक चरित्रहीन व्यक्ति के गुण है, चरित्रहीन स्त्री के गुण है। तो यह स्त्री भी आपके घर में मधुर व्यवहार बनाकर रखेगी। जी हाँ मित्रों, यकीन मानिए कि इससे भी आपको सबसे बड़ा खजाना मानना है, क्योंकि मित्रों एक अच्छी पत्नी का यह सबसे सरल गुण होता है कि वह सभी परिवार को आपस में जोड़ कर रखे, ना कि उन्हें अलग-अलग बांट दें। जी हाँ मित्रों, एक अच्छी पत्नी खुद को अपने दम पर संभालना जानती है। यकीन मानिए, अगर इसका साथ आपके साथ है मित्रों तो आपकी ज़िंदगी भी स्वर्ग बन जाएगी और वह खुद की रक्षा कर सकती है और कुछ हासिल करने के लिए दूसरों पर निर्भर नहीं रहती है। सबसे बढ़िया गुण है यह एक स्त्री का। अगर आपके आसपास में रहने वाली आपकी होने वाली पत्नी या आपकी पत्नी में यह गुण है तो यकीन मानिए मित्रों, यह आपके लिए खजाने से भी बेहतर है। और मित्रों, एक अच्छी पत्नी यह जानते हुए कि आप सही नहीं हैं, फिर भी आपको पूरे दिल से स्वीकार करती है। वह आपको इसलिए नहीं छोड़ेगी कि आपके पास कार नहीं है या आपका वेतन कम है। वह आपकी असफलताओं के बावजूद आपके साथ रहेगी। किसी भी परिस्थिति में, कितनी भी मुश्किल घड़ी में और कितनी भी कमियां आप में हो, वह कभी भी आपका साथ नहीं छोड़ेगी, आपकी परछाई बनकर चलेगी, आपसे कदम से कदम मिलाकर चलेगी मित्रों। और यकीन मानिए कि इससे भी बेहद ही शुभ गुण बताया गया है। अरे मित्रों, अगर कोई लड़की या स्त्री आपसे सच्चा प्यार करती है तो वह आपको आप जैसे हैं उसी हालत में स्वीकार करती है और वह गर्व से अपने परिवार और दोस्तों से आपका परिचय करवाती है। जी हाँ मित्रों, अगर किसी व्यक्ति को कोई स्त्री बदल कर प्यार करे तो वह प्यार नहीं होता है, उसे सौदा कहते हैं। जी हाँ, इसे बेहद ही शुभ गुण बताया गया है मित्रों कि अगर कोई लड़की या स्त्री आपसे सच्चा प्यार है, आप जैसे हैं वैसे ही प्यार करे तो इसे सच्चा प्यार कहा जाता है। और मित्रों, एक बार कोई समस्या सुलझ जाने के बाद वह इसे आपके भविष्य के झगड़े में फिर से नहीं लाती, वह क्षमा करना और भूल जाना जानती है। एक अच्छी पत्नी आपके गलत होने का रिकॉर्ड नहीं रखती है मित्रों। कभी भी भविष्य में आपके साथ या कुछ भी ऐसी नोकझोंक कोई हो तो वह कभी भी याद नहीं रखती है और अपना दिल बड़ा रखकर भूल जाती है। जी हाँ, एक अच्छी स्त्री का यह भी बेहद गुण बताया गया है।
और मित्रों, एक अच्छी पत्नी को विश्वास है कि आप इसे कर सकते हैं। जी हाँ, विशेष ध्यान रखिए कि आप कुछ भी काम करेंगे तो एक अच्छी स्त्री, एक अच्छी पत्नी आपका साथ देगी, बल्कि आपको पहले से ही नहीं टोकेगी कि यह आपसे नहीं हो पाएगा, इसे आप मत करिए। जी हाँ, उसे कोई मतलब नहीं रहता है कि आप असफल हुए या सफल, वह केवल आपका साथ देना जानती है मित्रों, चाहे परिस्थिति कैसी भी क्यों ना हो। और एक अच्छी पत्नी अपनी गलतियों को स्वीकार करने के लिए पर्याप्त विनम्र होती है, उनके लिए माफ़ी मांगती है और एक अच्छी पत्नी के सामने आपको किसी और के होने का दिखावा नहीं करना पड़ता है मित्रों। एक आदर्श पत्नी आपके लक्ष्यों के प्रति आपका समर्थन और सहयोग करती है, वह आपकी क्षमताओं पर विश्वास करती है और आपके सपनों तक पहुँचने की आपकी क्षमता पर कभी भी, जी हाँ मित्रों, अपने जीवन में सवाल नहीं उठाती है। आप कितने भी बड़े सपने क्यों ना देखें, वह हमेशा आपके सपनों में आपके साथ खड़ी रहेगी और आपके साथ उस मंजिल तक भी चलेगी। तो इससे भी बहुत ही बढ़िया गुण बताया गया है। अगर आपके आसपास आपके होने वाली पत्नी में, पति में या फिर किसी भी महिला में यह गुण है तो यह आपके लिए शादी के लिए बढ़िया ही बेहतर होगी और आपके जीवन को स्वर्ग बना देगी। जी हाँ मित्र, वह आपका ख्याल रखती है। एक अच्छी पत्नी हमेशा आपके लिए स्वस्थ भोजन खिलाती है, वह बनाती है और आपको नियमित व्यायाम पर जाने के लिए प्रोत्साहित करती है। वह कभी भी आपको बासी खाना नहीं खिलाएगी या आप में आलस की भावना को एक अच्छी स्त्री कभी भी पैदा नहीं होने देगी। जी हाँ, एक अच्छी पत्नी जानती है कि जब आप उदास या दुखी होते हैं तो आपको हंसाना कैसे है। वह आपकी दुनिया को रोशन कर सकती है मित्रों, यकीन मानिए इसे बेहद ही बड़ा और शुभ खजाना बताया गया है। एक अच्छी पत्नी आपको हर परिस्थिति में हंसा सकती है। आपने हर परिस्थिति में अगर रोना भी चाहते हैं तो यह आपकी पत्नी आपको रोने नहीं देगी। और मित्र, विशेष ध्यान रखिए कि एक अच्छी पत्नी या स्त्री कभी नहीं चाहेगी कि आप अपने चरित्र को दूषित करें या बुरी आदतों जैसे नशा, जुआ और अन्य कुरीतियों से बर्बाद करो, क्योंकि वह आपको उसकी ज़िंदगी का हिस्सा मानती है और वह कभी भी आपका बुरा नहीं चाहेगी। और मित्रों, विशेष ध्यान रखिए कि एक अच्छी पत्नी बाहर से ज़्यादा अंदर से खूबसूरत होती है।
आपको बस उनका मन और दिल पढ़ना आना चाहिए मित्रों। एक विशेष गुण यह भी बताया गया है कि एक अच्छी पत्नी आपको बेहतर और अच्छा इंसान बनाने के लिए प्रेरित करती है। एक अच्छी वाइफ आपको अपने सपने और भविष्य के लिए कड़ी मेहनत के प्रति प्रेरित करती है मित्रों। जिस पत्नी में ये सब गुण होंगे, उसमें इन गुणों के बाकी हिस्से भी मिलेंगे। मित्रों, यकीन मानिए कि अगर इस तरह के स्त्री आपके जीवन में है तो आपका जीवन सफल है। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिख दीजिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह जो स्क्रीन पर लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा। वह पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से अभी जुड़ जाइएगा।